नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे कार्यक्रम हैलो उत्तराखण्ड में। आपके साथ मैं हूं सोनाली शर्मा। दर्शकों, भारत में पुलिस का तात्पर्य एक ऐसी व्यवस्था से होता है जो आम नागरिकों की जीवन की रक्षा करती है ही और साथ ही साथ कानून को लागू करने में प्रशासन का सहयोग भी करती है। उत्तराखण्ड में अगर पुलिस की बात करें तो सुरक्षा का ये तंत्र किस तरह से काम करता है, क्या कुछ चुनौतियां इसके सामने हैं और क्या कुछ उत्तराखण्ड पुलिस के संकल्प हैं, इस पर बात करने के लिए आज बेहद खास मेहमान हमारे साथ स्टूडियो में उपस्थित हैं। हमारे साथ उत्तराखण्ड के पुलिस के मुखिया श्री अशोक कुमार जी हैं, पुलिस महानिदेशक। सबसे पहले उनका स्वागत करते हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका, आपने समय निकाला हमारे कार्यक्रम के लिए।
बहुत धन्यवाद सोनाली जी।
तो दर्शकों, आप भी हमारे साथ इस कार्यक्रम का हिस्सा बन सकते हैं। अगर आपके भी पुलिस से जुड़े कोई सवाल हैं, सुरक्षा व्यवस्था को लेकर कोई आपकी जिज्ञासा है, तो आप भी पुलिस महानिदेशक से अपने सवाल पूछ सकते हैं। हमारे जो टेलीफोन नंबर्स हैं लगातार हमारी स्क्रीन पर फ्लैश किए जाएंगे। आपको मैं भी एक बार ये नंबर बता देती हूँ। हमारे नंबर्स हैं seven five seven nine four two eight zero two eight और हमारा दूसरा फ़ोन नंबर है seven five seven nine four two eight zero four seven. तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। तो सर, सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी, आपने जब पदभार संभाला और इसको अब एक साल का समय हो चुका है, इस एक साल में क्या कुछ उपलब्धियां हैं आपकी, और जो आप जब आपने पदभार ग्रहण किया था तो तमाम तरह के संकल्पों के साथ आप आए होंगे, आपने सोचा होगा ये बदलाव लाऊंगा, तो क्या कुछ एक साल में बदलाव आपने as a DGP Uttarakhand police में आप लाए हैं?
देखिए, मैं सीक्वेंशियली चलूँ तो सबसे पहले हमने बड़े अपराधियों पे शिकंजा कसा, ठीक है। जो इनामी अपराधी थे हमारे, इवन तीस तीस साल से वांटेड चल रहे थे, दस साल से वांटेड चल रहे थे, ऐसे लोगों को कानून के दायरे में लाए, ऐसे लोगों को पकड़ करके लाए हम। उस ऐसा विशेष अभियान चला और उसमें बहुत बड़ी सफलता हमको मिली। दूसरे नंबर पर मेरा हमेशा फोकस रहा है विक्टिम ओरिएंटेड पुलिसिंग पर। मेरी किताब भी है इसमें, खाकी में इंसान। वो हमेशा ये है कि हमारी पुलिस व्यवस्था को विक्टिम के फेवर में काम करना चाहिए, विक्टिम को जस्टिस दिलाना चाहिए, विक्टिम को राहत मिलनी चाहिए। तो उस ओर मैंने बहुत ज़्यादा फोकस किया है।
क्योंकि कई बार विक्टिम बहुत डरा होता है अपने इस पूरे प्रोसेस के दौरान।
डरा भी होता है, उसे न्याय नहीं मिल पाता।
बिल्कुल,
हमारी आपराधिक न्याय प्रणाली जो है, न्यायिक प्रणाली, उसमें समूह विक्टिम से फोकस हट गया है। और ट्रेजेडी क्या है कि जितने भी इसके अंग हैं, पुलिस हो, कोर्ट हो, जेलें हो, प्रोसिक्यूशन हो, वो जो अपराधी है वो सिस्टम को अपने हित में यूज कर लेते हैं। उसको इनका डर कम लगता है इस क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का। बेचारा विक्टिम जो है, इसलिए सारा विक्टिम के अगेंस्ट काम करता है। तो मैंने इस फोकस को वापस विक्टिम की ओर मोड़ने की कोशिश की है, क्योंकि अपराधी जो है सिस्टम में कहीं ना कहीं करप्शन भी डालने की कोशिश करता है।
ठीक है। तो हमारा कहना है कि विक्टिम जो रिच आदमी है, जो प्रभावशाली आदमी है, उसको तो जस्टिस ऐसे ही मिल जाता है। जस्टिस की ज़रूरत तो विक्टिम को है, पीड़ित को है, गरीब आदमी को, तो उसका पुलिस को साथ देना चाहिए, इसलिए पुलिस के पास आया है। तो इस पे मैंने फोकस बढ़ाया है। और जो लोग जितने भी कंप्लेंट्स हमारे पास आती हैं उस पर सही कार्रवाई हो, अगर कार्रवाई सही नहीं करी तो पुलिस वालों ने क्यों नहीं कही, उनकी जिम्मेदारी तय हो। इस पे मैंने पूरे साल भर में जो है बहुत फोकस करके काम किया है। तो पहला अपराधियों पे शिकंजा, दूसरा पीड़ितों की मदद, जो मैंने कहा विक्टिम ओरिएंटेड पुलिसिंग, ठीक है। तीसरा हमने संवेदनशील पुलिसिंग पे जोर दिया है। संवेदनशील पुलिसिंग आप समझ सकते हैं कि लोगों की पीड़ा समझ के, उनकी संवेदना समझ के उसके साथ हमें पुलिस करना है। तो मिशन हौसला उसका एक एग्जाम्पल था जो हमने कोरोना में चलाया। तो रात के दो बजे भी हम लोगों को फ़ोन कॉल आते थे कंट्रोल रूम में, एक सौ नंबर पे कि सब सिलेंडर नहीं मिल रहा है, एम्बुलेंस नहीं मिल, सब पुलिस ने करवाया। तो उसमें करीब हमने दो लाख से ज़्यादा लोगों की मदद की है। तो मिशन हौसला हमने चलाया। इसी तरह से हमने एक ऑपरेशन स्माइल चलाया और एक ऑपरेशन मुक्ति चलाया। ऑपरेशन स्माइल में हम इस साल हमने एक हज़ार से ज़्यादा बच्चों को, महिलाओं को अपने परिवारों से मिलाया, ऑपरेशन स्माइल। और ऑपरेशन मुक्ति एक हमने चलाया, वो है कि बच्चों को भिक्षावृत्ति से मुक्ति दिलाना। जो बच्चे सड़कों पे भीख मांग रहे हैं और हम लोग उनको भीख देते हैं, हम सोचते हैं हम उनकी मदद कर रहे हैं, हम मदद नहीं कर रहे हैं, हम उनका बुरा कर रहे हैं, क्योंकि वो फिर उनके वो भीख पे डिपेंडेंट हो जाते हैं, उनके पेरेंट्स उससे उनसे यही काम कराना चाहते हैं, वो कराने लगते हैं। उनको पंद्रह से बीस हज़ार की मंथली इनकम है, हमारे सर्वे ने दिखाया। तो उनको भीख देने के बजाय ज़रूरी है कि उनको शिक्षा में डालें और वो इस तरह से डालें सस्टेन कर सकें, वापस स्कूल से वापस आने लगते हैं। तो उनको किसी तरह ऐसा सपोर्ट चाहिए जिससे वो वहीं पे पड़े रहें, शिक्षा में लगे रहें, जिससे कि तो ये जो अच्छे लोग जो हैं, जो उनकी मदद करना चाहते हैं, उनको इस तरह से अडॉप्ट करना चाहिए कि जिससे उनको शिक्षा मिल सके। तो ये हमारा एक ऑपरेशन रहा, ऑपरेशन मुक्ति, कि बच्चों को भिक्षावृत्ति से मुक्ति दिलाना। तो हमारी जो ओवरऑल पुलिसिंग का टारगेट था कि पुलिस को स्मार्ट बनाना, स्मार्ट है, strict and sensitive, modern and mobile, active and accountable, responsive and responsible and trained and tech savvy. तो हम इसको मॉडर्न भी कर रहे हैं, टेक्नोलॉजी सेवी भी कर रहे हैं, बहुत सारी ऐप्स भी चला रहे हैं। उत्तराखंड पुलिस बहुत ज़्यादा ऑनलाइन भी हुई है। तो लोगों की जो बेस्ट पॉसिबल हेल्प की जा सकती है वो हम कर रहे हैं और पुलिस को स्ट्रिक्ट भी बना रहे हैं, संवेदनशील भी बना रहे हैं और मॉडर्न भी बना रहे हैं। ठीक है, ये हमारा साल भर में फोकस रहा है। इसके अलावा हमने एक एक साइड पे और ध्यान दिया, वो है पुलिसकर्मियों का कल्याण, क्योंकि जो लोअर दर्जे का पुलिसकर्मी हमारे, उनकी बैरकें अच्छी नहीं होती थी, उनकी गाड़ियों के वाहनों की व्यवस्था अच्छी नहीं होती तो उसको भी बेटर करने में हमने पूरा साल लगाया। उनकी छुट्टियों में कोई प्रॉब्लम ना आए, उनकी जो ग्रीवेंसेज हैं उनको हैंडल करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, उनकी बैरक को हमने एकदम आधुनिक बना दिया है। तो ये सारे प्रयास भी हमने जवानों की सुविधा के लिए किए हैं।
जी, मुझे याद है वीकली ऑफ की चीज़ भी आपने शुरू करी थी।
यस यस तो इस तरह का एक साल ये टारगेट ये सब लेके चले थे और मोस्टली टारगेट हमारे अचीव भी हो गए हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जी।
अ, अशोक जी, आपने ऑपरेशन हौसला की बात करी। कोविड जो पिछले साल जब हमने देखा दूसरी लहर और बहुत दर्दनाक थी, इस बार फिर एक बार कोविड अपने पैर पसार रहा है, संभवतः तीसरी लहर इसको माना जा रहा है। इस बार किस तरह के दिशा निर्देश पुलिस को है, क्योंकि लगातार मामले अब तेजी से बढ़ रहे हैं। साथ ही साथ आपसे ये भी जानना चाहूँगी कि प्रदेश की सीमाओं पर किस तरह से व्यवस्थाएं की गई हैं।
पहली बात तो बता दूँ, जो दूसरी लहर थी वो बहुत ज़्यादा खतरनाक थी, उसके कंपेयर टू तीसरी लहर में बहुत ही माइल्ड है। अभी तक हमारे जिन लोगों को मैं जानकार है हमारे या पुलिस में भी हैं, जिनको भी कोविड हुआ है वो तीन से चार दिन का माइल्ड फीवर आता है, निन्यानवे से सौ डिग्री का, और कोई खतरनाक लेवल पे नहीं जा रहा और हॉस्पिटलाइज भी किसी को नहीं होना पड़ा है। जबकि इससे पहले मेरी दोनों लहरों में दो दो हज़ार पुलिसकर्मी हॉस्पिटलाइज हुए थे, ठीक है, संक्रमित हुए थे। तो वो जो है ये एक बड़ा एडवांटेज है इस बार की लहर में कि मतलब ये उतनी डेडली नहीं है, उतनी खतरनाक नहीं है। इसके बावजूद हम लोगों से अपील की है हमने कि भाई अपना कोरोना से बचाव करके रखें, प्रोटोकॉल का पालन करें और भीड़ में जाएं तो मास्क ज़रूर पहनें और सोशल डिस्टेंस बना के रखें, भीड़ में जाएं ही ना। जब आपको जाना पड़े तो फिर प्रोटेक्टेड रहें, मास्क ज़रूर पहनें। तो इस तरह की इनकी जितनी गाइडलाइंस उनका पालन करा रहे हैं। इस बार जो बॉर्डर्स हैं या कि एयरपोर्ट्स हैं वो पहले की तरह उतना स्ट्रिक्ट अभी नहीं हुए हैं, क्योंकि उसका उस, वो स्टेज अभी नहीं दिखाई दे रही है।
जी।
ठीक है, अगर आएगी तो उसको भी वैसे कोविड के प्रोटोकॉल्स बन जाएंगे, है ना।
बिल्कुल।
हाँ, तो सख्ती जो है धीरे धीरे बढ़ाई जाती है।
कई बार जी बिल्कुल।
हाँ जी।
चुनौती कई बार ये भी रहती है कि बाज़ारों में जब भीड़ दिखती है बेतहाशा, लेकिन मास्क लगातार पुलिस भी मैदान में है और लगातार उनको बोलती है मास्किंग के लिए या दो गज की दूरी, तो वो चुनौती, रात्रि कर्फ्यू अब दस बजे से है, तो लोग कितना सहयोग कर रहे हैं?
अब लोग बाग निडर हो गए, उनको चिंता नहीं लगता अपनी उसकी, तो उनको सहयोग करना चाहिए, जितना करना चाहिए उतना नहीं करते हैं। और कुछ लोग जो हैं बार बार रिपीटेटिवली गलती करते हैं, हमारे बार बार आग्रह पे या चालान करने पे भी नहीं मानते, तो ये गलत बात है, क्योंकि उनकी ये जो गाइडलाइंस है उनकी खुद की सुरक्षा, उनके परिवार की सुरक्षा है। अगर वो बाहर जाएंगे कोरोना लाएंगे तो अपने सभी परिवार वालों को भी कोरोना दे देंगे, तो आदमी को अपने दोस्तों को भी दे देंगे।
बिल्कुल।
तो हम आदमी को खुद जो है एक रिस्पॉन्सिबल नागरिक की तरह बिहेव करना चाहिए।
बिल्कुल।
जी
और फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं तो तीसरी लहर के लिए किस तरह से पुलिस खुद सुरक्षित रहे, तो किस तरह से अब बूस्टर डोज के लिए आगे काम किया जा रहा है?
जी, कल से हमारे यहाँ बूस्टर डोज लगनी शुरू हो गई है और वो बहुत ज़रूरी थी, क्योंकि दूसरी लहर में पुलिस अगर डबली वैक्सीनेटेड नहीं होती तो हमारी कैजुअलिटी हंड्रेड्स में होती। पहली लहर में हमारे आठ गए, दूसरी लहर में छः गए, किंतु दूसरी लहर इतनी खतरनाक थी पब्लिक के उसको देखते हुए तो हमारी पुलिस फिर खड़ी नहीं हो पाती, ड्यूटी नहीं कर पाती।
बिल्कुल।
तो बूस्टर डोज अभी इसलिए लगवाई जा रही है जिससे कि हमें तो कोरोना के प्रोटेक्शन भी करना है, चुनाव भी करवाने हैं, तो पुलिस को तो सड़कों पे रहना ही है। तो इसलिए जिससे कि वो पूरी तरह से सुरक्षित हो, वैक्सीनेटेड हो, बूस्टर डोज जो है अगले दो तीन दिन में पूरी करा देंगे हम।
बिल्कुल। तो चुनाव की बात करते हैं, दहलीज पर है बिल्कुल उत्तराखंड चुनाव की, लगभग एक महीने का समय है। किस तरह से अब चुनाव को लेकर तैयारियां, निर्वाचन आयोग के साथ किस तरह का समन्वय, और एक बहुत बड़ा अब ये कहीं ना कहीं लोकतंत्र का एक ओकेजन इसे कहा जाता है, तो किस तरह से अब तैयारियां अब उत्तराखंड पुलिस की हैं चुनाव को लेकर?
देखिए, चुनाव हमेशा से संवेदनशील होता है, चैलेंज होता है, चुनौती होती है और चुनाव आयोग के निर्देश जो हैं उनका पालन भी हमें अक्सर से कराना है। चुनाव को पूरी तरह शांतिपूर्वक और निष्पक्ष ढंग से भी कराना है। तो इन सब जो है टारगेट्स को लेकर के हम लोग चले हैं और उसमें आज के ज़माने में बहुत सारी उसमें अड़चने आती हैं, बहुत सारी चुनौतियाँ आती हैं। अभी आपको देखा होगा रुद्रपुर में एक सांप्रदायिक मामला होते होते बचा है।
भूली बाई आप जी, उस पर भी आएंगे।
जी नहीं, ऐप वाला नहीं, उससे ज़्यादा जो कल एक दूसरे तरह का मामला हुआ था।
बिल्कुल जी, जी।
तो इस तरह जो है हम लोगों को सतर्क रहना है, अपराधियों पे शिकंजा कसेंगे, कोई वोटर्स को इन्फ्लुएंस न करने पाए, कोई शराब या पैसा आदि न बांटने पाए, उसके लिए फ्लाइंग स्क्वाड्स बन गए हैं और नाके ना पूरे जो इंटरस्टेट बॉर्डर्स और विद इन द स्टेट भी हमने बहुत सारे बैरियर्स लगा दिए हैं। सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्सेस भी आ गई हैं, पच्चीस कंपनियां। तो हमारी अपनी पीएससी और पुलिस भी लगेगी। तो हमारा ये है कि चुनाव को हर हालत में हमें शांतिपूर्वक और निष्पक्ष ढंग से कराना है। अगर कोई भी चुनाव के दौरान शांति भंग करने की कोशिश करेगा तो उस पर कठोर कार्रवाई की जाएगी।
बिल्कुल। आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन के तमाम मामले आते हैं जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आता है, तो इसको लेकर पुलिस किस तरह से काम करती है?
वो सीधा सा है, अगर कोई ऐसा मामला आता है तो सीधा एफआईआर होती है। वो तो जो रिटर्निंग ऑफिसर हैं, सहायक रिटर्निंग ऑफिसर हैं या बाकी जो अधिकारी हैं नगर निगम वगैरह पे या पोलिंग बूथ पे, ये लोग जब भी रिपोर्ट करते हैं कि यहाँ पे आचार संहिता का उल्लंघन हुआ तो उस पर एफआईआर की जाती है और कार्रवाई की जाती है।
बिल्कुल। और माहौल ख़राब करने के भी बहुत ज़्यादा मामले सामने आते हैं जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आएगा।
जी वही मैंने कहा ना, रुद्रपुर में वैसा ही प्रयास था, तो वो माहौल खराब कर।
बिल्कुल जी जी। तो इन अराजक तत्वों को किस तरह से नज़र पुलिस की रहती है इन पर, और फिर कार्रवाई की तो आपने लगातार बात करी है, लेकिन अभी से किस तरह से पुलिस काम करना शुरू कर देती है कि कहीं भी इस तरह की घटना ना हो?
देखिए, हम सोशल मीडिया पे भी आजकल पेट्रोलिंग करने लग गए, मतलब जिसे साइबर पेट्रोलिंग कहा जाता है, उसकी भी मॉनिटरिंग करते हैं, बाकी भी हम लोग मॉनिटर रेगुलर करते हैं। तो ऐसे एलिमेंट्स को, को हम काउंसलिंग भी करते रहते हैं समय समय पे, और जब काउंसलिंग से नहीं मानते तो एफआईआर भी करते हैं, अरेस्ट भी करते हैं। तो वो सब हमारा एक स्टेजेस में काम चलता रहता है और ये श्योर है कि किसी को भी जो है माहौल ख़राब नहीं करने दिया जाए, चाहे हमें एनएसए लगाना पड़े और कड़ी धाराओं में काम करना पड़े, कोई माहौल ख़राब करने की इजाज़त किसी को भी नहीं दी जाएगी, किसी भी पार्टी के हो।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जी
अशोक जी, चुनाव में क्योंकि कोविड की दूसरी लहर, तीसरी लहर है और अ, देखा जाता है कि अगर बूथों पर भीड़ ना हो, कम हो, दो गज की दूरी वहाँ पर मेंटेन की जाए, इसको लेकर भी स्वास्थ्य विभाग के साथ कुछ बातचीत चल रही है? क्योंकि अ, कई बार हम देखते हैं सुबह के वक्त या शाम जब होती है, जब चुनाव मतदान का वक्त खत्म होने वाला होता है, उस टाइम बहुत ज़्यादा भीड़ होती है। तो किस तरह इसको लेकर कोई प्लानिंग की जा रही है?
नहीं, प्लानिंग है, पूरा प्रयास किया जाएगा कि सोशल डिस्टेंसिंग बना के रखें और वहाँ मास्क के बिना लोगों को ना आने दें।
हम्म। हम्म।
वैसे एक बूथ पे एक हज़ार की ही जो है एवरेज स्ट्रेंथ है, तो वो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम थोड़े से बड़े ज़्यादा एक से ज़्यादा बूथ वाली जगहों पे होती है, तो उसके लिए इस बार हम एक्स्ट्रा केयरफुल रहेंगे, एक्स्ट्रा प्रबंध करेंगे।
हम्म। हम्म।
लोगों से भी अपील है, वोट डालने जाएं तो मास्क जरूर पहन के जाएं, अपने टाइम का इंतज़ार करें और पूरा सोशल डिस्टेंसिंग बना के खड़े हों।
और जो लोग फिलहाल पॉजिटिव हैं और घर पर हैं, जिनको रहना पड़ेगा उस वक्त, उनके लिए भी क्या कोई वैकल्पिक व्यवस्था घर पर पोलिंग या उसके लिए किस तरह?
अब ये तो रिटर्निंग ऑफिसर ही बता पाएंगे, ये मैं पुलिस के रूप में नहीं बता सकता।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
कुछ ना कुछ वो लोग इंतजाम करेंगे मुझे लगता है।
बिल्कुल।
ये
अब सोशल मीडिया पर आते हैं। अब ऑफलाइन के साथ साथ ऑनलाइन अब क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा है, अब नए नए तरीके से क्राइम बढ़ने लगा है। किस तरह से पुलिस अब सोशल मीडिया पर नज़र बना रही है? क्योंकि अभी तक चाहे बैंक खातों से पैसे उड़ाने के मामले होते थे, चाहे कुछ गलत मैसेजेस भेजे जाते थे माहौल ख़राब करने के, लेकिन अब और नई नई चीज़ें सामने आ रही है। तो किस तरह से पुलिस उस पर नज़र बनाती है और किस तरह से आपका डिपार्टमेंट खासतौर पर साइबर क्राइम को रोकने के लिए काम करता है?
देखिए, हमारी जो लेटेस्ट चुनौतियाँ हैं उनमें से साइबर और ड्रग्स, ठीक है, ये है नई।
हम्म, बिल्कुल। हम्म।
पहले से हम ट्रैफिक और महिला सुरक्षा को एक चुनौती मान के चल रहे हैं, अब उससे ज़्यादा उभर करके आगे हैं ड्रग्स और साइबर क्राइम की चुनौती, क्योंकि पूरी ज़िंदगी ऑनलाइन होती जा रही है।
हम्म। हम्म।
आज की डेट में तो पढ़ाई भी ऑनलाइन हो गई, नौकरी भी ऑनलाइन हो गई, तो ऐसे में नेचुरल है कि क्राइम भी ऑनलाइन होगा, बहुत सारे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन सारे ऑनलाइन हो गए।
बिल्कुल। हम्म।
तो उसको रोकने के लिए जो अपराधी हैं तरह तरह के फ्रॉड तरीके अपना रहे, तो हम लोगों को उसके प्रति अलर्ट होना होगा, सचेत होना होगा।
हम्म।
जो आम जनता को हम बार बार उनको जागरूक करने का प्रयास भी कर रहे हैं अपनी अपनी उत्तराखंड पुलिस के पेज से, या जो जिला पुलिस है, या हमारे साइबर क्राइम थाना है देहरादून में, एक साइबर क्राइम थाना रुद्रपुर पंतनगर में है, और फिर हमने आ, सभी जगह, मतलब हर ज़िले में साइबर सेल गठित कर दिए हैं, हर ज़िले में सीओ ऑपरेशंस बना दिए हैं।
हम्म।
हमारा पूरा प्रयास है कि हम जो है साइबर क्राइम जो होता है तो उसको रजिस्टर करें और उसमें ऐसे लोगों पे कार्रवाई करें। हमने एक नंबर भी one double five two six zero national number flash किया गया है कि अगर आप 24 घंटे के अंदर इसमें अपनी रजिस्टर कर देते हैं तो बैंक में पैसा फ्रीज हो जाएगा।
जी।
जी, ये लोगों को पता होना चाहिए number one double five two six zero.
hmm, hmm. जी।
तो ये और एक साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पोर्टल भी बन गया नेशनल लेवल पे, एनसीआरपी।
हम्म, जी।
national cyber crime reporting portal. तो इन सब पे अगर आप कंप्लेंट डालते हैं तो उसका कॉग्निजेंस लिया जाता है, हर एक की जांच होती है।
हम्म।
और हम, हमने इस साल एक बहुत बड़े पावर बैंक घोटाले का पर्दाफाश किया है, जिसमें कम से कम भी 500 करोड़ का घोटाला है।
हम्म। हम्म।
पूरे देश में 300 एफआईआर हो चुकी है। उत्तराखंड पुलिस ने सबसे पहले इसका पर्दाफाश किया था। तो हमारी टीम बहुत एक्टिव है। हमारे जो सीओ साइबर है उनको देश में साइबर के लिए साइबर सुपर कॉप के रूप में भी रिवार्ड मिला है।
हम्म। जी।
तो ओवरऑल हम साइबर के प्रति सजग हैं, किंतु जनता को भी सजग होना पड़ेगा। ये मान लें ऑनलाइन 100% सेफ कुछ नहीं है,
हम्म।
100% सेफ कुछ भी नहीं है। आपको हर चीज़ पे चार सवाल लगाना चाहिए। मेरे से नंबर मांग रहे हैं, क्यों मांग रहे हैं, किस लिए मांग रहे हैं, कैसे वेरीफाई करें, हैं?
बिल्कुल।
तो हाँ, ऐसे ही अपना ओटीपी या कुछ
अब हाल ही में एक वाकया सामने आया है कि बूस्टर डोज के लिए नंबर मांगा जाता है और ओटीपी आप वापस उनको देंगे तो कहीं ना कहीं उससे भी फॉर्जरी होती है।
जिसमें भी उनको लगता है वो नए नए रास्ते रोज खोजते हैं कि आदमी रिस्पॉन्ड करेगा तो खट से वो नया नया टेक्निक अपना लेते हैं।
हम्म। हम्म।
पहले लॉटरी से शुरू हुआ था, बूस्टर डोज पे आ गया, मतलब they are so updated.
जी बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
हैं।
अ, रुद्रपुर की ही हम बात कर रहे थे और भूली बाई आपकी भी हमने बात करी अभी। ये अब एक नया स्टाइल ऑफ माहौल ख़राब करने का एक सामने आ रहा है। अ, सर किस तरह से, क्योंकि ये इसमें युवा इन्वॉल्व है, हमारे जो देश का भविष्य है, और अब अ, जैसे कि मोबाइल हर बच्चे के हाथ में आजकल है, भटकाव वो देखा जा रहा है अब युवा पीढ़ी में कहीं ना कहीं, इस तरह के मामले क्योंकि सेंसिटिव भी बहुत ज़्यादा होते हैं, तो किस तरह से हैंडल किए जाते हैं?
देखिए, ये केस तो मुंबई पुलिस हैंडल कर रही है, तो उस पर तो मैं नहीं बोल सकता ज़्यादा, किंतु सबसे बड़ी बात यह है कि हमारे युवा को अपनी एनर्जी को पॉजिटिव डायरेक्शन में लगाना है, ये सब नेगेटिव चीज़ों की तरफ नहीं लेके जाना है।
हम्म। हम्म।
हमारे युवा को स्पोर्ट्स में जाना चाहिए, हमारे युवा को कल्चरल एक्टिविटीज़ में जाना चाहिए, एजुकेशनल एक्टिविटीज़ में जाना चाहिए, एकेडमिक्स में जाना चाहिए, तब जा कर के वो देश, दुनिया भर में देश का नाम रोशन होगा, देश आगे बढ़ेगा। ये जो ड्रग्स जैसी चीज़ें हैं या ये हेट जैसी चीज़ें, ये सब में फंसेगा हमारा युवा तो फिर वो देश पीछे जाएगा, आगे नहीं बढ़ेगा।
हम्म। बिल्कुल।
जी।
नशे की लगातार बात करते हैं और उत्तराखंड के जो पहाड़ी राज्य हैं वहाँ पर ज़्यादा कहीं ना कहीं ये समस्या देखने को मिलती है। अब किस तरह से पिछले एक साल में आपने नशे का ग्राफ उत्तराखंड में देखा है और किस तरह से काम आप लोग इसको रोकने के लिए कर रहे हैं?
देखिए, नशे की बात करें तो मैं शराब को तो मैं मतलब एक एवरेज लेवल पे मानता हूँ। सबसे बड़ी खतरनाक है ड्रग्स, क्योंकि ड्रग्स में जो है आदमी जान भी गंवाता है और ड्रग्स का जो है इंटरनेशनली बड़े रेमिफिकेशन है।
हम्म।
ड्रग्स का पैसा मोस्टली टेररिज्म में यूज होता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो ड्रग्स से बचने की ज़रूरत है हमारी युवा पीढ़ी को। और चाहे पहाड़ हो चाहे मैदान हो, सब जगह फैला है, तो हम लोग पूरा प्रयास कर रहे हैं कि इसको रोकें, किंतु इस प्रयास में हमें पब्लिक को भी साथ देना पड़ेगा, अकेले पुलिस से नहीं होगा, पेरेंट्स को भी साथ देना पड़ेगा, टीचर्स को भी साथ देना पड़ेगा। आपका बच्चे की जब शुरुआत होती है उसी स्टेज में उसको रोकना पड़ेगा, बाद में बहुत मुश्किल होता है। तो आपको पता होना चाहिए क्या क्या सिम्टम्स हैं शुरू में, बच्चा क्यों क्लास नहीं जाता है, पैसा कहाँ जा रहा है, क्यों गुमसुम रहता है, तो वो चीज़ों को, सिम्टम्स को पहचान के शुरू से उसको काउंसलिंग में डॉक्टर के पास ले जाना होगा, तो अब जा कर के कुछ जो है रास्ता निकलेगा। तो पुलिस और पब्लिक के सहयोग से हम ड्रग्स पे काबू पा पाएंगे।
तो जागरूकता के लिए पुलिस कुछ स्पेशल कोई चीज़, कोई कैंप ऑर्गेनाइज करती है जागरूकता खासतौर पर युवाओं में?
हमने बहुत किया, हम सब सभी स्कूल्स में, कॉलेजेस में जाके उनको मूवीज़ दिखाते हैं, पूरा इसका इम्पैक्ट दिखाते हैं। इवन हमने मैराथन आयोजित की तीन साल, जिसमें बीस बीस हज़ार लोग आए। हमने ड्रग्स के अगेंस्ट शपथ भी दिलाई बच्चों को कि हम ड्रग्स नहीं लेंगे। हम्म।
बिल्कुल अ, नशा मुक्ति केंद्रों की बात की जाए अशोक जी, तो कई बार वहाँ पर भी ऐसे अ, मामले सामने आए हैं कि वहाँ पर भी क्योंकि भेजा जाता है नशा अ, से मुक्ति कहीं ना कहीं मिले, लेकिन कई बार एक अनटुवर्ड इंसिडेंट्स वहाँ पर होते हैं, तो उनको, उन पर विशेष तौर पर नज़र किस तरह से रखी जाए ताकि जो वहाँ पर जिस अ, धारणा के साथ भेजा जाए कि अ, व्यक्ति ठीक होकर वा-, वापस आएगा, तो उसके लिए किस तरह से आप लोगों की नज़र है?
इसमें राज्य सरकार एक पॉलिसी बना रही है, अभी बहुत पूरी अच्छे से नहीं बन पाई है, बनेगी, उसकी पाइपलाइन में है। पर ये नशा मुक्ति केंद्र की जो है एक अच्छी क्वालिटी के नशा मुक्ति केंद्रों की आवश्यकता है। अभी तो वो मशरूम की तरह ग्रोथ हो गई है और क्वालिटी किसी में है नहीं है।
हम्म। बिल्कुल।
तो वो खुद ही वहाँ पे कई जगह क्राइम की शिकायतें आई हैं जिस पे पुलिस ने कार्रवाई भी की है।
हम्म।
तो नशा मुक्ति केंद्र के जो संचालक हैं उनसे भी मैं अपील करूँगा कि ऐसे ही ना खोल लें वहाँ पे, वो एक अच्छे काउंसलर रखें, कभी डॉक्टर्स की हेल्प लें और क्या क्या कैसे उसको जो है हम ड्रग से डी एडिक्शन कर सकते हैं उसके ऊपर प्रॉपर साइंटिफिकली काम करें। वो खाली वहाँ पे रख करके या फोर्सिबली करने से नहीं काम चलेगा।
हम्म। अ, अशोक जी, जब ड्रग्स के मामले बढ़ते हैं और साइबर क्राइम के मामले बढ़ते हैं तो महिला सुरक्षा की भी वहाँ पर बात आती है, तो महिला सुरक्षा को लेकर क्या कुछ स्टेप्स उत्तराखण्ड पुलिस के फिलहाल उठाए गए हैं आपके द्वारा पिछले एक साल की अगर खासतौर पर बात करूं?
देखिए, महिला सुरक्षा के प्रति मैं एक तो सबसे पहले बता दूं, एक नंबर होता था वन जीरो नाइन जीरो, उन सबसे बड़ा सबसे बड़ा नंबर है एक सौ बारह, वन वन टू या सौ, सौ नंबर जो पुराना था उसको आजकल वन वन टू कर दिया है।
हम्म।
For any kind of emergency help you dial one one two, even if you dial hundred वो वहीं पहुंचेगा। तो उसमें महिला सुरक्षा की भी प्रॉब्लम है, साइबर सुरक्षा की प्रॉब्लम है, तो हमेशा अटेंड हो गई वो कॉल और कहीं भी प्रदेश के किसी भी कोने से आप करेंगे तो आपको रिस्पॉन्स मिलेगा।
हम्म।
एक तो ये है, हमने सारी जो हेल्पलाइन नंबर से सबको 112 से कनेक्ट कर दिया, तो बहुत ईजी है, किसी को नया नंबर याद नहीं रखना और किसी भी एरिया में है आप, चाहे आप पिथौरागढ़ में चाहे देहरादून में।
जी।
और दूसरा हमने एक ऐप खोली है, चलाई है, गोरा शक्ति ऐप।
हम्म।
तो गोरा को शक्तिकरण के लिए वो ऐप है, तो उसमें आप खोल, अगर उसको खोल के डाउनलोड करेंगे तो आपके नियरेस्ट थाना कौन सा है, चौकी कौन सी है, आपको क्या हेल्प चाहिए, है, तो वो सारा उसमें आपको रिस्पॉन्स मिलेगा।
तो इसको भी महिलाएं यूज कर सकती हैं। बाकी हमारा यही है कि इमीडिएट रिस्पॉन्ड, इमीडिएट एक्शन, अगर ज़रूरत पड़े तो एफआईआर, नहीं तो काउंसलिंग जो भी कराने की ज़रूरत है, सब कुछ हम लोग पुलिस, उत्तराखण्ड पुलिस कराती है।
और, और महिलाएं अगर उनको कोई समस्या है तो थाने में जाने में जो हिचक जो होती है कहीं ना कहीं, तो उसको लेकर कोई समन्वय कि अगर कोई महिला अपनी कंप्लेंट के लिए थाने में पहुंचे तो इस तरह का, अ, कहीं ना कहीं कोशिश रहे पुलिस की तरफ से?
उसके लिए हमने पूरी कोशिश की है, हर थाने में एक सब इंस्पेक्टर और चार लेडी कांस्टेबल्स को रखा है, एक लेडी सब इंस्पेक्टर, चार लेडी कांस्टेबल्स।
हम्म।
और हर थाने में अब हमने महिला हेल्प डेस्क बना दिए जो है, जिसमें लेडीज ही रहती है, लेडी कांस्टेबल्स।
जी।
तो इसलिए उनको वहाँ जाने से बिल्कुल नहीं घबराना चाहिए, उनको पूरा एक सम्मानित नागरिक की तरह उनके साथ बिहेव होगा। और किसी तरह की मतलब उत्तराखण्ड पुलिस को तो आप ऐसे भी इस तरह से मान सकते हैं, देहरादून में आप दो बजे भी रात के लड़कियां गाड़ी चलाती जाती हैं, जो कि कहीं और स्टेट्स में पॉसिबल नहीं है।
हम्म।
वो भी एक पैमाना है कि हमारे यहाँ महिला सुरक्षा का लेवल बहुत ऊंचा है।
हम्म। हम्म।
फिर भी हमने सभी थानों को, पहले होता था महिला थाना खोलिए, श्रीनगर में अल्मोड़ा में दो खुले हुए, मैंने कहा हमें महिला थाना नहीं खोलेंगे अलग से, हम सभी थानों को महिला फ्रेंडली बना देंगे कि सारे हमारे 160 थाने सब जगह महिलाएं जाने में उनको बिल्कुल बेहिचक जाएं, बेरोक टोक जाएं, वो सभी जगह सुरक्षित हैं।
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ये ऐसा माहौल हमने बनाया है।
हम्म। बिल्कुल। अब ट्रैफिक की बात कर लेते हैं यहाँ पर। अ, देहरादून जैसे जो और बड़े शहर हैं उत्तराखण्ड में, ट्रैफिक की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है, चाहे आबादी बढ़ना भी उसको एक मुख्य कारण माना जाए, लेकिन जो बड़े-बड़े शहर होते हैं, जब कभी रैलियां होती हैं, जुलूस होते हैं, तो चरमरा जाती है व्यवस्था कहीं ना कहीं, तो उसके लिए किस तरह का रोड मैप है?
देखिए, ट्रैफिक भी कंट्रोल जो है बहुत आसान नहीं है।
हम्म।
कारण यह है कि जब उत्तराखण्ड बना था तो चार लाख गाड़ियाँ थी, आज इकतीस लाख से ज़्यादा गाड़ियाँ हैं, यानी आठ गुना वृद्धि।
बिल्कुल।
सड़कें वही है, मैक्सिमम दो गुना मान लीजिए, तो कहाँ जाएंगी गाड़ियाँ?
वही है। हम्म।
सड़कें बनती हैं, लोगों को उसे एनक्रोच कर लेते हैं, पार्किंग बनती है तो लोग उसमें स्टोर बना लेते हैं, तो गाड़ियाँ कहाँ जाएंगी? गाड़ियाँ सड़कों पे रहेंगी, तो इसलिए जाम लगता है। तो ट्रैफिक का सॉल्यूशन अकेले पुलिस के पास नहीं है।
बिल्कुल।
और कुछ चीज़ों के सॉल्यूशन इंजीनियरिंग सॉल्यूशन होते हैं। जैसे आप ये देखिए, मोहकमपुर फाटक था या टनल थी, सॉल्यूशन हो गया।
हम्म। हम्म।
हम कितना भी वहाँ ड्यूटी लगा देते तो फंसता रहता था ट्रैफिक। तो कहीं हमें इंजीनियरिंग सॉल्यूशन निकालने हैं, कहीं हमें अपने एनक्रोचमेंट को कम करना है, कहीं हमने पार्किंग ज़्यादा बनानी है, जहाँ पॉसिबल है सड़कें बनानी है, भविष्य में कहीं रिंग रोड भी प्रस्तावित है देहरादून के लिए।
तो इसको लेकर अ, ल- लगातार दूसरे विभागों से चर्चा होती रहती है, क्योंकि पार्किंग एक बहुत बड़ी समस्या है और लोगों का कहना है, आम लोगों का, कि हम पार्क करते हैं तो पुलिस चालान काट देती है, लेकिन पार्किंग की व्यवस्था भी नहीं है, साफ सी बात है।
जी हमारे बिल्कुल।
तो किस तरह से समन्वय या किस तरह से कि आने वाला, क्योंकि, अ, आगे जिस तरह से समय बढ़ेगा ये चीज़ें और बढ़ती जाएँगी।
जितनी मैंने आपसे बात की, इन सब लाइनों पे हमारा काम चलता रहता है।
हम्म।
हम लोग जो है प्रशासन के जो बाकी अंग हैं, पीडब्ल्यूडी है या कि नगर निगम है, एमडीडी है, सबसे हमेशा उसमें रहते हैं, टच में रहते हैं, कोशिश करते रहते हैं, पहाड़ों में भी कोशिश करते रहते हैं कि नई पार्किंग्स बने जिससे थोड़ा ट्रैफिक और बेटर हो पाए या कुछ वन वे बना सकें।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये हमारे लगातार प्रयास करते रहते हैं। आप सोचिए तो, तो, तो उत्तराखंड आने वाला टूरिस्ट भी कितना बढ़ गया है, ट्रैफिक कितना बढ़ गया, तो उसको कर ही रहे हैं।
हम्म, बिल्कुल। हम्म।
ये ज़रूर है कि देहरादून में जो स्मार्ट सिटी का कंस्ट्रक्शन हुआ, इससे थोड़ा ज़्यादा बाधित हुआ पिछला एक डेढ़ साल।
हम्म।
तो मुझे उम्मीद है ये अभी जो है आने वाले समय में और बेहतर होगा देहरादून का ट्रैफिक, और हम और प्रयास करेंगे।
जी। बिल्कुल। स्मार्ट पुलिसिंग को लेकर आपसे और जानना चाहूँगी कि किस तरह से उत्तराखंड पुलिस आने वाले सालों में और स्मार्ट होती नजर आएगी, किस तरह से उस ओर भी काम किया जा रहा है?
मैंने आपको स्मार्ट पुलिसिंग का वो भी बताया कि वो माननीय प्रधानमंत्री जी का दिया हुआ मंत्र था, S M A R T.
जी।
S is strict and sensitive, M is modern and mobile.
ji. हम्म, हम्म।
तो इस तरह से मैंने आपको शुरू में बता दिया था। तो उस तरह हम सारे पैरामीटर्स पे उत्तराखंड पुलिस को आगे ले जाने का प्रयास कर रहे हैं, जिससे रियली वो हाईटेक हो, मॉडर्न हो, रिस्पॉन्सिव हो, स्ट्रिक्ट भी हो, और जिससे लोगों को सुविधाजनक हो, लोगों के लिए पुलिस को अप्रोच करना, पुलिस से हेल्प लेना, ये सारे प्रयास हमारे जारी रहेंगे।
हम्म।
और जो स्मार्ट पुलिसिंग के पैरामीटर्स थे उन पे हम कंट्रोल रूम्स बढ़ा रहे हैं, पूरे प्रदेश के कंट्रोल रूम्स को स्मार्ट कर रहे हैं, हर ज़िले के सीसीटीवीज बढ़ा रहे हैं।
हम्म।
फिर हम जो है सिटी पुलिस से लॉन्ग रेंज वेपन हटा रहे हैं, तो आपको स्मार्ट सिटी पुलिस वाला कांस्टेबल दिखेगा एक छोटी पिस्टल के साथ, जैसे आपको यूरोप में देखते हैं।
जी। जी।
तो ऐसा हमने चीता पुलिस को मॉडर्नाइज किया है, हमारी पेट्रोलिंग सिटी, सिटी पेट्रोल गाड़ियाँ हम बेटर कर रहे हैं, हाईवे पेट्रोल गाड़ियाँ बेटर कर रहे हैं।
हम्म।
तो ये हमारा पूरा प्रयास है, हर दिशा में प्रयास है कि हम और ज़्यादा हाईटेक हो, और ज़्यादा मॉडर्न हो, ज़्यादा रिस्पॉन्सिव हो, संवेदनशील हो।
बिल्कुल। और चलते-चलते अ, युवाओं को आप क्या कहना चाहेंगे और युवाओं का रुझान पुलिस की तरफ हो, आपके हाथ और सशक्त हो आने वाले समय में, युवाओं को आप किस तरह से एज अ गाइडेंस देना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
मेरा युवाओं को यही कहना है कि अपनी पूरी ऊर्जा को पॉजिटिव डायरेक्शन में लगाएं, कभी नेगेटिव ना सोचें।
जी।
ये ड्रग्स मज़ा नहीं, ड्रग्स सज़ा है। और आप अपना एक टारगेट बनाएं, पॉजिटिव डायरेक्शन, पॉजिटिव टारगेट बनाएं। जैसे हमारा देश पाँच ही मेडल क्यों लेके आया ओलंपिक में, या सात ही क्यों, हम सौ ला सकते हैं, तो हम टारगेट को और ऊंचा उठाएं। और अगर हमारे सारे युवा उस टारगेट के पीछे लगेंगे, अर्जुन की तरफ फोकस करेंगे, तो रिजल्ट आएंगे। रिजल्ट क्यों नहीं आएंगे, ज़रूर आएंगे रिजल्ट।
अ, तो डीजीपी साहब, अ, आपका पूरा स्केड्यूल बहुत व्यस्त रहता होगा, लेकिन कभी-कभी डी स्ट्रेस होने के लिए भी डीजीपी साहब के अलावा इन तमाम का, अ, कामों के अलावा, इन तमाम जो, जो आपके पदभार की जो जिम्मेदारियां, उसके अलावा किस तरह से आप अपने आप को डी स्ट्रेस रखते हैं?
मेरा स्ट्रेस में सबसे पहले तो स्पोर्ट्स ही आता है, हाँ, टेनिस या बैडमिंटन।
जी।
एक टाइम था हरिद्वार में चार दिन कर्फ्यू लगा, तो बाईस बाईस घंटे में बाहर रहता था, तो तेईसवां घंटा में आकर के सोना नहीं है, पहले खेलना, वो ज़्यादा डिस्ट्रेस करता है।
हम्म। जी। जी।
इसी तरह से जो है दूसरा मैं कभी कभी म्यूजिक भी सुनता हूँ, वो भी बहुत अच्छा बड़ा स्ट्रेस बस्टर है।
जी।
तो यही प्रयास करते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
जी।
और संकल्प आने वाले सालों के लिए?
संकल्प यही है, जो हमारे पहले वाला संकल्प था उसी को और आगे बढ़ाना है।
बिल्कुल।
बदमाशों पे सख्ती, आम आदमी को राहत, आम आदमी को पुलिस को देख के डर नहीं लगना चाहिए, ये हमारा टारगेट है। बदमाश में खौफ होना चाहिए पुलिस का।
हुँ।
तो इसी चीज़ को और आगे बढ़ाना है, पुलिस को और स्मार्ट पैरामीटर्स पे और आगे ले जाना है, सभी पैरामीटर्स पे। और जो जो हमारे चार चुनौती एरिया हैं इनमें और ज़्यादा कामयाबी पानी है।
हुँ, हुँ, हुँ।
ड्रग्स भी, साइबर भी, ट्रैफिक भी, महिला सुरक्षा भी, ये सब इन्हीं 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 एरियाज में काम करना है।
बिल्कुल।
और पुलिस कर्मियों की जो वेलफेयर है उसको भी और आगे बढ़ाएंगे।
हुँ, हुँ। बिल्कुल। तो आपने समय निकाला हमारे कार्यक्रम के लिए और आपने हमारे माध्यम से जनता से आज बहुत सारी बातें की, उसके लिए बहुत-बहुत शुक्रिया आपका कार्यक्रम में आए, धन्यवाद।
Thank you Sonali ji, thank you.
तो दर्शकों, उम्मीद करते हैं आपको हैलो उत्तराखण्ड का आज का ये अंक बेहद पसंद आया होगा। अगली बार एक और हस्ती से आपको रूबरू कराएंगे, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।